तो आज मैं आपको टॉंगी चौनवादे चावल की रेसिपी कैसे त्यार की जाती है उसके लिए मैं यहाँ पे एक रिखावल ही है इन्हें तक्रीबर आदा घंटा हो गया भी खो दिये हैं पांच मिंटे के लिए मैं परे चाने भूबी रहे थे तक्रीबर तेस मिंटे के प्रेशर तगाके इन्हें अच्छी तरहा बॉल कर लिया है इसमें इसमें दो बड़े साइस के ट्माटरा एंड कर रहे हूं तक्रीबर 11 से 12 हरी मिर्श मैसमें एड कर रहे हूं एक वन तेन बड़े चमच मैंने इसमें कुकिंग ओल के अड़ कर दी है यह गरम हो गया इसमें प्यास दाल दोंगी मैं और इसे इच्छी से फ्राइ कर लोंगी जिए भी लाइट ब्राउन कलोर हो जाएगा अपर मैं इसके अंदर बाकी मुसाले आड़ कर लोंगी हो गया है अब मैं इसकेंदर सोड़ा सा पानी आड़ कर दोंगी सारे के तमाचार हारे मिल्ट अद्रक लसन का पेरिश तुरक मिल्च औ नमस और गॉल के दो चरणिए अब मैं इसकेंदर पानी आड़ कर लोंगी चार को टोड़ी चावलो के थी उसकेंदर मैं साथ को टोड़ी पानी आड़ करोंगी और इसे तरह में नमक टेस्ट कर सकते हैं अगर आड़ के सचिए आड़ करें लेगें पानी इसका पानी शबिलना चूरू ओक्यक्प्तवाें have primeiro अज़कों आड़ कर दोंगी इसे मिक्स करने के बाद अब मैं इसके अंदर चावल एड़ कर दूँगी जो मैंने पहले विभू कर रखने वेशे और इसे अच्छे से इसका पानिया खुश्फ हो गया अब इसे दम पर रख देंगे अब मैंने इसे दम पर रख दिया तकरीब बीश से 25 मिंट के लिए धकन पर रुमा लगा के लोव फ्लेम करके पूरे 25 मिंट बाद मैंने इसका चूला बंकर दिया है और चने वाले चावल बन के त्यार हो चुत मैं अच्छी धनिया और नमक अड़ करके उसे ग्रैंड कर लिया था फिर इसे मैं अदेही में मिक्स कर लिया है चूने वाले चावल की मैंने आपको असान रेसिपी बताई गया आप इसे ड्रू ट्राइ कीजेगा और पर मुझे बताईएगा करके के आपको मेरी रेसिपी क कि अधिर गड़ कर चावल रूंगा पर